सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपनी पीसी में रोब्लॉक्स गेम खेलते हैं और जब भी आप अपने रोब्लॉक्स को लॉन्च करने का ट्राई करते हैं तो आपको जो है लॉन्चिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, ओपन से रिलेटेड लगा लीजिए, आप लॉन्च नहीं कर पा रहे हैं अपनी रोब्लॉक्स को। तो यहाँ पर मुझे प्रॉब्लम आ रही थी, मैं मैंने कैसे इसको सॉल्व किया आज की वीडियो में आपको डिटेल में बताऊँगा। अगर आपको लॉन्चिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो यहाँ से तीन से चार सोल्यूशन बताऊँगा, उनको अप्लाई करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास जो है आ, आपको करना है क्या इसको सॉल्व करने के लिए। सबसे पहला सॉल्यूशन क्या है इसका, सबसे पहले तो आप जो है अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। अगर आप यहाँ पर जो है अपने रोब्लॉक्स को खेलते हैं तो यहाँ पर जो है थ्री डॉट पर क्लिक करिए। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग पर आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे आना है। देन स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा साइट सेटिंग और यहाँ पर cookies and other site data, cookies and other site data पर क्लिक करना है और यहाँ पर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा see all site data and permissions, यहाँ पर क्लिक कर लीजिए और यहाँ पर आपको रोब्लॉक्स को सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर रोब्लॉक्स को सर्च कर लेते हैं, आ चुका है रोब्लॉक्स, देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक डिलीट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर डिलीट पर क्लिक करिएगा और यहाँ से इसको क्लियर कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको इसको क्लियर कर देना है, देन आपको बैक आ जाना है। ये काम आपको कर लेना है सबसे पहले। देन उसके बाद सेकंड सॉल्यूशन क्या है, सेकंड सॉल्यूशन है आपको जो है यहाँ पर सर्च बार में आना है। सर्च बार में आपको सर्च करना होगा रन। जैसे ही रन सर्च करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है percentage T E M P percentage और उसके बाद जो है ओके। यहाँ पर ओके करने के बाद कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना रोब्लॉक्स को सर्च करना है, ये सर्च बार है, यहाँ पर आपको रोब्लॉक्स को लिखना है और रोब्लॉक्स लिख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको एक फोल्डर देखने को मिल रहा है रोब्लॉक्स का, तो इस पर आपको राइट क्लिक करना है गाइस। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डिलीट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, डिलीट पर क्लिक कर दीजिएगा। डिलीट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो फोल्डर है डिलीट हो जाएगा। तो आपको ये काम कर लेना है। देन उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आ जाना है बैक। बैक आने के बाद आपको थर्ड जो है सोल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ। इसके तुरंत बाद आपको जो करना होगा, ठीक है, इसके ये काम करने के बाद तुरंत बाद आपको ये काम करना होगा। आपको जो है अपने रोब्लॉक्स पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज देखने को मिलेगा, प्रॉपर्टीज पर आ जाइएगा। प्रॉपर्टीज में आने के बाद यहाँ पर कंपेबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल रहा है आपको, यहाँ पर कंपेबिलिटी पर क्लिक कर लीजिएगा। एंड देन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है run the program is compatibility mode for, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर विंडो एट लिखा आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारी विंडोज हैं। यहाँ पर आपको विंडो एट सेलेक्ट कर देनी है। विंडो एट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस नीचे की तरफ देखने को मिल रहे हैं। आपको यहाँ पर जो है सबसे नीचे run this program as administrator है, इस पर क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पर डिसेबल फुल स्क्रीन ऑप्टिमाइजेशन है, इसको सिलेक्ट करना है। इन दोनों को आपको सिलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन है, अप्लाई पर क्लिक कर दीजिएगा। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ये काम आपको करना होगा। देन उसके बाद आपको जो है अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो एक और आप काम कर, कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको जो है अपने विंडो पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सेटिंग्स सेटिंग्स देखने को मिलेगा। सेटिंग्स पर आइएगा। सेटिंग्स पर आने के बाद यहाँ पर डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं सिस्टम, सिस्टम के नीचे डिस्प्ले, साउंड और नोटिफिकेशन, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको साइड में आना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ग्राफिक सेटिंग। ग्राफिक सेटिंग पर आ जाना है। ग्राफिक सेटिंग पर आने के बाद यहाँ पर आपको डेस्कटॉप ऐप और ब्राउज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ब्राउज पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से अपनी एप्लीकेशन जो है रोब्लॉक्स उसको सर्च कर लेना है। तो रोब्लॉक्स को सर्च करते हैं तो रोब्लॉक्स देख सकते हैं आप, यहाँ पर है रोब्लॉक्स प्लेयर। तो यहाँ पर इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ऐड पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको ये काम करना होगा, ऐड पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर रोब्लॉक्स आ चुका है। देन उसके बाद यहाँ रो, रोब्लॉक्स पर आपको जो है क्लिक करना है और यहाँ पर ऑप्शन का यहाँ पर ऑप्शन लिखा मिल रहा है आपको, ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है नीचे की तरफ आपको हाई परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, हाई परफॉर्मेंस पर आपको क्लिक कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। तो ये सेटिंग आपको कर लेनी है। अगर ये सब करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है देन आपको क्या करना होगा गाइज, सर्च बार में आना है, आपको यहाँ पर रोब्लॉक्स को सर्च करना है। सॉरी, यहाँ पर सर्च बार में आना है और आपको रोब्लॉक्स लिखना है। तो रोब्लॉक्स लिखते हैं, रोब्लॉक्स यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर रोब्लॉक्स आ चुका है तो उसके बाद आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है इसका जो इस एप्लीकेशन को रीसेट रीसेट करना होगा। तो रीसेट एक बार करके दिखा देता हूँ मैं आपको कैसे आपको रीसेट करना। सो गाइस उसके बाद आपको क्या काम करना है, आपको जो है आना होगा आपके सर्च बार में और यहाँ पर जो आपको जो है रोब्लॉक्स देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कंट्रोल पैनल। आपको जो अपना कंट्रोल पैनल सर्च कर देना है और यहाँ पर कंट्रोल पैनल में आने के बाद यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल ए प्रोग्राम पर क्लिक करना है। अनइंस्टॉल ए प्रोग्राम पर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा आपका रोब्लॉक्स। रोब्लॉक्स में आने के बाद यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना और यहाँ पर अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, अनइंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपको अपने रोब्लॉक्स को अनइंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आप अपने रोब्लॉक्स को यहाँ से अनइंस्टॉल कर लेंगे, यहाँ से अनइंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, जैसे आप इंस्टॉल कर लें तो आपको जो है आना होगा अपने ब्राउज़र में और यहाँ पर आपको रोब्लॉक्स को सर्च करना है। रोब्लॉक्स को सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट देख रहा है, माइक्रोसॉफ्ट की जो वेबसाइट है वहाँ से आपको इसको इंस्टॉल करना होगा। किसी अदर वेबसाइट से ना करके आपको ऑफिशियल जो है माइक्रोसॉफ्ट से इसको इंस्टॉल कर लेना है, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.